जै माता दी, जै माता दी सुनो मुझे बहुत जोर से भूख लगे कुछ खानी को देदो दिखाएने दे रहे हम लोग माता रानी की पुझा कर रहे हम लोग के पास कुछ नहीं चलो जाओ यहां से जै माता दी, जै माता दी आज नौमी है मैं चलती हूँ मातारानी की पूजा कर लेती हूँ दीदी बहुत जोर से प्यास लगाए पानी पिला दीजिए ठीक है बेटा आप एहें बेटो मैं आपके लिए पानी लेकर आती हूँ ये लो बेटा कुछ खालो और पानी पीलो रुको बेटा आज नौमी है लड़किया मातारानी की रूप होती है आप मेरे घर आई हूँ आओ मैं आपका पैर दूल जती हूँ जैह मातारानी मामी आज मामी हम लोग पूजा करने कब चलेंगे बेटा तो असा काम बचा है कर लेती तो चलती हूँ अरे मादुर्गा की सोने की मूर्थी अरे प्रिती मादुर्गा की सोने की मूर्थी चल बाजार में इस से बेचके आधर दे पैसे बाट लेते हैं नौमिक दिर मुझे मा दुर्गात की सोने की मूर्थी मिली है। मैं इनको नहीं बेचियूगी इनकी पूजा कर वही। मैं इपनी गरीबी मिटाने के लिए इस मूर्थी को बेच की रहूँगा। चाहे तुम्हारी जान ही क्यों ना लेना पड़े। चल भाग बेटा। चलो बेटा इस पास वारे बगीचे में छूप जाते हैं। हे मादा रानी हमारे मदद करिये। अरी एक कहां चली गई। सुनो उस लड़की का पीछा छोड़ दो लोट जाओ। चल भाग यहां से। अरी एक कहां गई। मैं लाज चेता आनी देद्धियों भाग जाओ। ऐ चोटी सी लड़की भाग जा रहे तो मैं तुझे भी मार डालूँगा। ओह। ओह। भागो भूत। जै माता रानी। यह लड़की तो मेरे सरका बोज बन गई है, जब से पैदा हुए तब से बिमारा रहती है। मेरा सारा पैसा इसके दवा में ही खतम हो गया। सुनिए, मैं जारी मंदीर माता रानी की पूजा करने, हमारी बेटी का अच्छे से ख्या लख्येगा। ठीक है। बेटा, मैं जारी माता रानी की पूजा करने, उनका क्रीपा रहता, तुम जल्दी ठीक हो जाओगी। वो तु चली गई, घर में कोई नहीं है, काम करता हूँ, इसे तकीया से मार देता हूँ, सोचेंगे सब बिमार थी, मर गई। माता रानी, मेरी बेटी जब से दुनिया में तब से बिमार ही रहती है, कुछ चमतकार करिये, माता रानी। ताकि मेरी बेटी जल्दी से ठीक हो जाए। मा, अरे बेटी तु यहां कैसे, और ठीक हो गई। जै माता रानी। अरे बाबा, मैं खुद कंगाल हूँ, आपको कहां से दे। अरे बाबा, आप हस क्यू रहे हैं। तुम्हें यही कारण है कि खाने की लाले पड़े हैं। तुम्हारे द्वार पे जो भी आता है, उससे बेज़्यत करके भगा देती हो। एक दिन तो माता रानी तुम्हारे द्वार पे सोयम आई थी। दीदी बहुत जोर से भोख लगे, कुछ खानी को दे दो। मैं चैन से कुछ खा भी नहीं सकती हूँ, सुबस बिखारी आया जा रहे हैं। इसलिए तुम आप भिखारन बन गई हो। बाबा कुछ उपाए बताईए। इसका एक उपाए है कि तुम्हें इस निवरात्री में नौ दिन का निर्जला प्रत रखना होगा, मा की ममता तुम्हें माप कर देगी। ठीक है बाबा मैं ये नौ दिन प्रत जरूर रखूंगी। माता रानी कर देख कर देख रहाagn है कमेंट बें इपाए अपनी पुस्त अपभ्याः कर दो ठीक है ऐसा ही होगा। माता रानी